नमस्ते भाइयों और बहनों, आज हम कर रहे हैं इंडियन मैच मेकिंग का review जो हम देख लिए नेटफ्लिक्स में। तो पहली चीज हम आपको बता दें, हम भी ये बिचौलन वाला काम करते हैं। हाँ, इतने रिश्ते बनवा दिए हमने संजोग से। हाँ, तो हमको पता नहीं था कि एक अपना भरा पूरा बिजनेस है। अगर पता होता तो आज आंटी के पास बंगला गाड़ी सब होता। हाँ, सीमा तपारिया एक बिचौलन है, मतलब मैच मेकर हैं, और उनके देश विदेश में कई सारे क्लाइंट हैं, उनकी जोड़ियां जो है आपस में मिलवा रही। लेकिन एक को केस जो है पूरा नहीं किया, शादी तक पहुंचा नहीं। हाँ, असली मजा मैच मेकिंग का जो है शादी में आता है। वहाँ फूफा जी वगैरह रूठते हैं, लोग नागिन डांस करते हैं, बुलौए में औरतें गाना गाती, तब ना मजा आता। कुछ एक आधा दिखा देते तो अच्छा रहता। और दूसरी बात ये ये जो शो है ये अपने आप में ट्रेन रेक की तरह है। ट्रेन रेक समझे, रेल दुर्घटना की तरह, जो दृश्य अच्छा नहीं होता लेकिन आपकी नज़रें उससे हट नहीं सकती, मतलब कैप्टिवेटिंग होता है। तो कुछ ऐसा ही ये जो है है। एक बात जो सीमा जी की है उससे हम पूरी तरह सहमत हैं, और वो ये कि शादी का मतलब होता है कॉम्प्रोमाइज़ और एडजस्टमेंट, और ये सभी लोगों को जान लेना चाहिए। काहे कि हमारे पंडित जी भी पूरा एडजस्ट किए, पूरा कॉम्प्रोमाइज़ किए, तभी जाके ना इतना सालों तक शादी टिका है। हाँ, और दूसरा ये कि नेटिजन्स मतलब इंटरनेट के लोगों ने एक नया डिबेट छेड़ दिया है कि जो भारतीय माँ बाप होते हैं वो अपने बच्चों पर प्रेशर डालते हैं और उनसे उम्मीदें कुछ ज़्यादा रखते हैं। तो राजा, ऐसा नहीं होता है। हर माँ का सपना होता है कि उसकी बहू आए, और वो भी क्योंकि सास भी कभी बहू थी, खेले उसके साथ। हाँ, हमारा तो पूरा एम ये है कि बबुआ जल्दी बड़ा हो और हम सास बने, तो उसमें कोई गलत बात नहीं है। और दूसरी बात, तुम लोगों के जमाने में टिंडर भिंडर बम्बल संबल सब कुछ है, सारा ऐप ऐप पे आजकल लड़की पसंद हो जाता है, लड़का पसंद हो जाता है। हमारे जमाने में था असली स्ट्रगल कि पड़ोसियों की शादी में जाओ, फिर वहाँ कोई लड़का दिखे, उससे नैन मटक्का करो, फिर अपनी मम्मी को बोलो कि इससे बात चलाओ। तो ये पूरा जो है वो पूरा प्रकरण हुआ करता था हमारे जमाने में। आप लोग के जमाने में, टिंडर भिंडर के जमाने में जो है फिर भी लड़की नहीं आ, मिल पा रही लोगों को, तो माँ बाप को ही सामने आना पड़ेगा और सीमा तपारिया और BC Aunty जैसे लोगों को बिचौलन बन के जो है रिश्ते जुड़वाने पड़ेंगे। तो कुल मिला के ये शो जो है ये रिलेटेबल, मजेदार और साथ साथ क्रिंज वर्दी भी है। हाँ, सही बता रहे हैं। मतलब आप समझो कि शादी का वो लड्डू है ये कि जिसको देखोगे तो पछताओगे और नहीं देखोगे तो बड़ा पछताओगे। तो आप लोग भी स्वयं विवेक से देखो, comment करो आपको कैसा लगा। अभी चलते हैं, मिंटी है ना अपनी भतीजी, हाँ, उसको देखने लड़के वाले आ रहे हैं।